इन फ्यूचर अगर आपको कभी भी ये चैप्टर रिवाइज करना हो तो आप नोट से जब रिवाइज करते हैं, कंसेप्ट्स को जब रिवाइज करते हैं तो आपको काफी टाइम लगता है। इसमें आप 1.5x और या फिर 2x की स्पीड पर अपने लेक्चर को सुन सकते हैं और रिकॉल कर सकते हैं कि हम लोगों ने क्या-क्या मेन चीजें पढ़ी थी। ध्यान से सुनना, इसको नोट डाउन नहीं करना है, ठीक है। ये आपके पास रहेगा, इसका पीडीएफ आपके पास रहेगा, इन फ्यूचर आप पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा। कुछ बच्चे कहते हैं सर इसको भी लिखना है, नहीं लिखना है। तो यहां पर हमारे पास कैसे याद कराया था, kilo hecto decametre deci centi millimetre, ये बताया था कि अगर आपका यहां पर सन है और यहां पर है आपका अर्थ, आपको ये बात पता है कि इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है। आपने अपने टीचर को दिखाया कि सर ये मेरा एक्सपेरिमेंट कर ले, तो टीचर ये तो बोलेगा कि भाई मैंने तो तेरे को टाइम पीरियड निकालने के लिए बोला था, क्या आया टाइम पीरियड। अब आपको ये लॉजिक्स याद रहने चाहिए, सारी इंपॉर्टेंट लॉजिक्स आपको याद रहने चाहिए। अब प्रैक्टिस की बात है। हेलो बच्चों, मेरा नाम है राजवंत सिंह और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज हमें करना है बेटा अपना units and measurements का एक समरी लेक्चर। आप सभी लोगों को ये बात पता है कि units and measurements चैप्टर हमारा कंप्लीट हो चुका है। हम लोगों ने जेईई मेंस, जेईई एडवांस तक के सारे सवाल लगाए हैं जो अभी तक हम लोग सॉल्व कर सकते थे। इसके बाद जब हमारे पास बेसिक मैथमेटिक्स का चैप्टर कंप्लीट होगा तो हम लोग उसमें डिफरेंशिएशन एक बार सीख लेंगे, और डिफरेंशिएशन के बाद हमारे पास कुछ और एडवांस का अगर आप बोले क्वेश्चंस हमारे पास क्लियर हो पाएंगे, ठीक है, क्योंकि उसमें थोड़ी सी एनालिसिस हमें चाहिए होती है। तो इस समरी लेक्चर का पर्पस क्या है? समरी लेक्चर का पर्पस ये है कि इन फ्यूचर अगर आपको कभी भी ये चैप्टर रिवाइज करना हो तो आप नोट से जब रिवाइज करते हैं, कंसेप्ट्स को जब रिवाइज करते हैं तो आपको काफी टाइम लगता है। इसमें आप 1.5x और या फिर 2x की स्पीड पर अपने लेक्चर को सुन सकते हैं और रिकॉल कर सकते हैं कि हम लोगों ने क्या-क्या मेन चीजें पढ़ी थी। ऑब्वियस सी बात है, this is a summary lecture, तो इसमें हम लोग कोई न्यूमेरिकल्स की बात नहीं करेंगे, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट रिजल्ट्स हैं तो यस उनको हम लोग डिस्कस जरूर करेंगे, लेकिन आपको अपने नोटबुक के ही क्वेश्चंस को दोबारा सॉल्व यहां पर करना है, या फिर मॉड्यूल के वो क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है जो आपको लगते थे कि वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो समरी लेक्चर का पर्पस आपको आई थिंक क्लियर हो गया है कि एग्जाम में भी, एग्जाम से पहले जाने के बीच सारे हमारे जो पॉइंट्स हैं वो आप रिवाइज अच्छे से कर पाए। आप सभी लोगों को पता है कि हम लोगों ने इसमें कितने सारे लेक्चर्स लिए हैं, आराम आराम से पढ़ा है। और मैं आपको क्लास में हमेशा कहता था कि बेटा आप स्पीड अप या स्लो डाउन मेरे को मत बताइए। क्यों? क्योंकि अभी आप देख सकते हैं कि इस चैप्टर के मेन कंसेप्ट जब मेरे को डिस्कस करने हैं तो मैं कितने कम टाइम में कर सकता हूं, ठीक है। तो चलिए बेटा हम लोग एक, आ, इसकी शुरुआत करते हैं। जब चैप्टर स्टार्ट हुआ तब ध्यान से सुनना, इसको नोट डाउन नहीं करना है, ठीक है। ये आपके पास रहेगा, इसका पीडीएफ आपके पास रहेगा, इन फ्यूचर आप पीडीएफ से पढ़ लीजिएगा। इसको आप लिखने के लिए समय मत यूज करिए, आप क्वेश्चन प्रैक्टिस में अपना समय यूज करिए, ठीक है। कुछ बच्चे कहते हैं सर इसको भी लिखना है, नहीं लिखना है, ठीक है। अब बात है, जब हम लोगों ने स्टार्ट किया था तो सबसे पहले हम लोगों ने कहा था Physical Quantities क्या है। Physical Quantities वो होती हैं जिनको आप किसी भी फिजिकल इंस्ट्रूमेंट से नाप सकते हैं। जैसे करंट के लिए एमीटर है, टेम्परेचर के लिए थर्मामीटर है, लेंथ के लिए स्केल है, वोल्टेज के लिए वोल्टमीटर है। एंड ऑल्सो अगर हमारे पास कोई भी इंस्ट्रूमेंट से अगर आप कोई चीज नाप सकते हैं उनको हम लोग Physical Quantities कहते हैं। अब हम लोगों ने उन Physical Quantities को दो क्लासिफिकेशंस में रखा। पहला on the basis of direction properties. तो स्केलर ऐसी क्वांटिटीज थी बेटा जिनके पास अगर आप बात बोले तो मैग्नीट्यूड था, हम लोगों ने बात कही थी कि इनके पास मैग्नीट्यूड होता है और डायरेक्शन में भी, ठीक है, मे बी डायरेक्शन हो भी सकता है, बट अगर आप याद करें तो addition does not depend on theta, addition does not depend, does not depend on theta, on theta या फिर एंगल। उनके बीच में क्या एंगल वेंगल, जैसे करंट का अगर हम लोगों ने एग्जांपल लिया था कि दो वायर में जब करंट फ्लो करती है तो उनके बीच में मैग्नीट्यूड, उनका मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है, तो वायर्स के बीच का क्या एंगल है उसका कोई लेना देना नहीं है। जब भी आप एडिशन डायरेक्टली कर रहे हैं उनको हम स्केलर कहते हैं। एग्जाम्पल में आपके लिए क्या आ रहा था बेटा, हमारे पास मास आ रहा था, लेंथ आ रहा था, टाइम आ रहा था, करंट आ रहा था एंड सो ऑन, स्पीड आ रहा था आपका। ये सारी चीजें हमारे पास क्या रहती हैं, स्केलर। बल्कि हमारे पास वेक्टर्स ऐसी क्वांटिटीज थी जिनके पास हमारे पास मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी हमारे पास होता है, ठीक है। और जब आप इनको जोड़ रहे हैं, मेन पंगा डायरेक्शन का नहीं है, मेन पंगा होता है एडिशन का। तो हमारे पास and follows vector laws of addition, follows vector laws of addition. Sir vector laws of addition क्या होते थे? जो एंगल देख के जुड़ते थे। जब मैंने कॉपी में लिखवाया था मैंने कहा था whose addition depends on the angle between them. दो न्यूटन और दो न्यूटन अपोजिट डायरेक्शन में जब लगेंगे तो रिजल्टेंट जीरो हो जाएगा, और दो न्यूटन और दो न्यूटन सेम डायरेक्शन में जब लगेंगे तो रिजल्टेंट चार न्यूटन हो जाएगा। वही दो न्यूटन और दो न्यूटन को जोड़ रहे हो, एंगल अलग अलग होगा तो रिजल्ट आपका अलग अलग आ सकता है। ऐसी क्वांटिटीज होती है हमारे पास वेक्टर क्वांटिटीज। एग्जाम्पल के केस में आपके लिए वेलोसिटी था बेटा, आपके लिए एक्सेलरेशन था बेटा, आपके लिए मोमेंटम था बेटा, आपके लिए फोर्स था and so on, momentum, force and so on. ये हो गया हमारे पास, ठीक है। अच्छा, अब on the basis of dependence, अब एक्चुअली में क्या है कि कौन सी क्वांटिटी किस पर कैसे डिपेंड कर रही है उसके हिसाब से भी था। तो जब हम लोगों ने अपनी सारी फिजिकल क्वांटिटीज को क्लासिफाई करा तो हमें पता लगा कुछ है हमारे पास which are called fundamental physical quantities. याद करें फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज जिनको एक्सप्लेन करने के लिए हमें और किसी फिजिकल क्वांटिटी की रिक्वायरमेंट ना हो, जिनको सेपरेटली एक्सप्लेन किया गया उनको हम कहते हैं फंडामेंटल फिजिकल क्वांटिटीज। और ये कितनी प्रकार की होती थी हमारे पास? सात, सात नंबर हमारे पास, seven numbers of fundamental physical quantity. कौन कौन सी थी बेटा? मास था, लेंथ था, टाइम था, करंट था, ठीक है, टेम्परेचर था, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस था and luminous intensity, amount of substance, ठीक है, एंड ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ठीक है। ल्यूमिनस इंटेंसिटी की जो आपकी यूनिट थी बेटा वो थी कैंडला, याद करो, ठीक है। अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए जो यूनिट थी दैट इज our moles, ठीक है। फिर ये फंडामेंटल क्वांटिटीज के साथ हमारे पास दूसरी बचती थी which are called derived physical quantities. Derived physical quantities क्या होती थी? जिनको हम लोग फंडामेंटल क्वांटिटीज से ही बनाते थे। जैसे एग्जांपल में आपका आ जाएगा एरिया, एरिया का फॉर्मूला अगर आप रेक्टेंगल की बात करें या स्क्वायर की बात करें, किसी की भी बात करें, तो लेंथ इंटू ब्रेथ अगर फॉर एग्जांपल, तो लेंथ भी लेंथ है हमारे पास, ब्रेथ भी लेंथ है, तो इसी से हम लोगों ने निकाला। अगर आप डेंसिटी की बात करें तो डेंसिटी हमारे पास मास अपॉन वॉल्यूम है बेटा, तो मास यूज होएगा और लेंथ यूज होगा, ठीक है। अगर आप यहां पर बात करें फोर्स की या फिर वेलोसिटी की, तो velocity is displacement upon time, तो डिस्प्लेसमेंट आपका लेंथ है बेटा और टाइम, तो इनको यूज कर करके जो आपने क्वांटिटीज बनाई उनको हम डिराइव्ड कहते हैं। तो ये सात को छोड़ दो, बाकी सारी की सारी आपकी क्या हो जाएंगी, डिराइव्ड Physical Quantities हो जाएंगी। इसके बाद हम लोगों ने कहा कि हर Physical Quantity को एक दूसरे से सेपरेट आउट समझने के लिए हमें units की जरूरत है। जैसे मैंने अगर मान लो टेन लिख दिया तो टेन क्या है, सिर्फ नंबर है, लेकिन उसी टेन के आगे मैं एम्पेयर लिख दूंगा तो आपके दिमाग में करंट आएगा, मीटर लिख दूंगा तो लेंथ आएगा, मीटर स्क्वायर लिख दूंगा तो एरिया आएगा, and so on, degree centigrade लिख दूंगा तो टेम्परेचर आ जाएगा। तो units हमारे को Physical Quantities को सेपरेट आउट करके समझने में हमें मदद करती थी। याद करिए ये हमारे पास स्टैंडर्ड रेफरेंस वैल्यूज है ऑफ एनी Physical Quantity. एक मीटर क्या है, वो स्टैंडर्ड है, रेफरेंस है किसी भी Physical Quantity के लिए, है ना। तो units हमारे पास ये होती है, और इनका हमारे पास ये था कि ये इजी टू कन्वर्ट हो, इजी सभी के लिए एक्सेप्टेबल हो, ठीक है, और हमारे पास एक्सेसिबल हो कि आसानी से आप उनको उन इंस्ट्रूमेंट्स को यूज कर पाए, ठीक है, कन्वर्जन्स उनके आसानी हो, तो कुछ हमारे पास प्रॉपर्टीज होती हैं units की। फिर हम लोगों ने बात किया था कि यार दुनिया में बहुत सारी, जब ग्लोबलाइजेशन हुआ तो बहुत सारी units लोग आ, अपने लोकल लेवल पर यूज कर रहे थे, और जब ट्रेड की बात हुई तो कंफ्यूजन होने लग गया था। तो एक हमारे पास ये हुआ कि भैया सबको ना यूनिट फिक्स करनी पड़ेगी, अदरवाइज समझ नहीं आएगा, क्योंकि कई जगह पर लोकल units भी हमारे पास थी। जैसे आपने, मैंने एग्जांपल क्लास में दिया था कि लेंथ का आंगुल, मतलब इन दोनों पॉइंट्स के बीच में जो लेंथ होता है this is called आंगुल। अब सबका हाथ का साइज अलग अलग है तो वो लेंथ हमारे पास वेरी करेगा। तो आपको ये चीज समझनी है कि हम लोगों ने फिर मास, लेंथ और टाइम की स्टैंडर्ड यूनिट सेट करी, ठीक है। हमारे पास mass, length and time. Sir current के लिए पूरी दुनिया एम्पेयर ही मानती है, टेम्परेचर के लिए पूरी दुनिया केल्विन ही मानती है, मोल्स के लिए, अमाउंट ऑफ सब्सटेंस के लिए पूरी दुनिया मोल्स ही मानती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इन्हीं तीनों को रेफरेंस दिया, बाकी को क्या करा, वो पूरी दुनिया सेम ही मानती है। एफपीएस सिस्टम थे। अब हमारे पास यूनिट सिस्टम में हमारे पास कौन कौन से थे, एक था एफपीएस, तो इसमें मास हमारे पास पाउंड में है बेटा, लेंथ हमारे पास फुट में है, ठीक है, और टाइम हमारे पास सेकंड में है। फिर सीजीएस सिस्टम, तो सेंटीमीटर हमारे पास ग्राम एंड सेकंड, ये था हमारे पास। एमकेएस सिस्टम जो इंडिया में यूज होता है, मीटर, किलोग्राम एंड सेकंड, ये था। फिर हम लोगों ने बात किया था कि एक एसआई एसआई यूनिट सिस्टम है, ठीक है, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट, ठीक है, इसको हम एसआई यूनिट सिस्टम कहते हैं। तो ये क्या होता था, ये होता था एमकेएस सिस्टम में आपके दो सप्लीमेंट्री units को जोड़ दो, ठीक है, सप्लीमेंट्री units को अगर आप जोड़ देंगे तो ये हमारे पास होता है ऐसा यूनिट सिस्टम। सप्लीमेंट्री units कहने का मतलब हमारे पास ऐसी दो अलग से Physical Quantities थी जिनको Physical Quantities थी जिनको हम लोग जनरली यूज करते हैं। जैसे ट्रिग्नोमेट्री में आप एंगल यूज करते हैं और आगे जाएंगे तो एक सॉलिड एंगल का भी कंसेप्ट आएगा, ठीक है। तो इनको हटा करके हमारे पास दो सप्लीमेंट्री units के बारे में हम लोगों ने बात किया था। वन इज योर एंगल, ठीक है, and another one is your solid angle. याद करें सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। तो एंगल को हम लोगों ने कैसे कहा था कि अगर किसी भी आर्क की अगर आप बात कर रहे हैं, ठीक है, आर्क की बात करें, ये आपका रेडियस है, ये आपका एंगल थीटा है, and this is your arc length, ठीक है। ऑल्दो हम लोगों ने इसकी derivation, unitary method and also सारी चीजें निकाली थी, तो आपको याद होना चाहिए theta is equal to arc length by radius, ये हमारे पास यहां पर होता है, ठीक है। अगर आप इसकी यूनिट की बात करेंगे तो यूनिट हमारे पास पूरी दुनिया में रेडियंस रहता है, ठीक है। दुनिया के लिए एक्सेप्टेबल यूनिट है रेडियंस। सर डिग्री सेंटीग्रेड हमारे पास वो डिग्रीज भी तो होती है, बिल्कुल होती है। तो हम लोगों ने इसको कन्वर्ट करना भी सीखा था, 180 डिग्रीज इक्वल टू पाई रेडियंस हमारे पास रहता है। जब आप कन्वर्ट करना चाहें तो इस इस रिलेशन से अपने कन्वर्जन कर सकते हैं। 1 degree is equal to pi by 180 radians आप ये लिख सकते हैं, और comma 1 radian is equal to 180 divided by pi degrees, ठीक है। तो ये हमारे पास रिलेशन कहीं ना कहीं काम आता था, ठीक है। फिर सॉलिड एंगल क्या होता था? Solid angle basically three dimensional angle है। किसी भी कोन की अगर आप बात करें, ठीक है, किसी भी कोन के बात करें तो कोन के सेंटर की तरफ या एपेक्स की तरफ जो एंगल होता है, this is your solid angle. इस ओमेगा की अगर हम लोग बात करें तो ये होता था डीएस डिवाइडेड बाय आर का स्क्वायर, या ए डिवाइडेड बाय, हम लोगों ने लिखा था ए डिवाइडेड बाय रेडियस का स्क्वायर। सर ये ए किसका है? ये वाला जो एरिया है इसको हम कहेंगे ए, और ये जो है this is your radius R, ठीक है। तो A divided by R square, इसकी अगर आप यूनिट की बात करते हैं तो ये आता था आपका स्टीरेडियंस, ये आपका आता था स्टीरेडियंस। याद करिए पूरे स्फेयर की अगर हम लोग बात करें तो स्फेयर के लिए हमारे पास एरिया आया था फोर पाई आर स्क्वायर और डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर करा था तो ये आता है फोर पाई स्टीरेडियन इसका एंगल। और अगर आपके लिए एक हेमीस्फेयर है, ठीक है, हेमीस्फेयर है तो इसका जो सॉलिड एंगल आपका आता था, ठीक है, omega, that is equal to two pi steradians. ये हम लोगों ने क्लास में किया भी था, ठीक है। फिर Conversion of units, भाई देखो अब हम लोगों ने units को डिफाइन कर दिया, ठीक है। अब बात आई कि भाई एक यूनिट सिस्टम से दूसरे यूनिट सिस्टम में जाते हो तो हम लोगों ने कहा था कि आप कभी भी एक एक्सपेरिमेंटल वैल्यू जब ले लेते हो, ठीक है, एक्सपेरिमेंटली आपने किसी भी चीज को कैलकुलेट करा तो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट आप इस प्रकार से रिजल्ट को शो करते हैं, ठीक है। एन क्या होता है, उसका मैग्नीट्यूड होता है, और यू क्या होता है, उसकी यूनिट होती है। तो जब भी आप किसी भी कन्वर्जन की बात करते हैं तो हमारे पास कन्वर्जन में N U is equal to constant हमारे पास रहता है। हम लोगों ने इस पे क्वेश्चन भी किया है। अगर आप एन और यू का ग्राफ बनाएंगे बेटा तो हमारे पास इस प्रकार का ग्राफ रहता था। अगर आप एन यू का ग्राफ बनाएंगे विद यू बनाइए और एन बनाइए तो N U is always constant, तो एक ऐसा ग्राफ हमारे पास रहता था, ठीक है। फिर हम लोगों ने कुछ क्वेश्चन करे थे, अगर आपको रिवाइज करना, अब जाके आप क्वेश्चंस को रिवाइज करें, कंसेप्ट हमारे पास हमेशा ये था, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोगों ने कुछ प्रीफिक्सेस और कुछ टर्म्स के बारे में बात किया था। प्रीफिक्स हमारे पास जैसे याद करो हमारे लिए, मैंने कहा था कि कुछ यहां तक याद जरूर रखना, ठीक है, टेरा तक, ठीक है, ये वाले छोड़ दो और फेमटो तक रख सकते हो, चलो ठीक है। तो यहां पर हमारे पास कैसे याद कराया था, kilo hecto decametre deci centi millimetre, ये बताया था। तो जरा ये देखना, ये था kilo hecto decametre deci centimetre millimetre. तो अगर आप मीटर को वन कह रहे हैं तो वन मीटर अगर आप कह रहे हैं तो डेका मीटर में टेन मीटर्स होंगे, हेक्टा में हंड्रेड मीटर्स होंगे, किलो में थाउजेंड। जैसे आप ऊपर जाएंगे हमारे पास टेन से मल्टीप्लाई करते चले जाएंगे, जब आप इधर जाएंगे तो टेन से डिवाइड करते जाएंगे, तो वन बाय टेन, या फिर मैं यहां पे लिख देता हूं टेन की पावर माइनस वन मीटर, टेन की पावर माइनस टू मीटर, टेन की पावर माइनस थ्री मीटर्स। तो kilo hecto decametre deci centi millimetre में तो ये रहता है। ऊपर जाओगे तो टेन से मल्टीप्लाई होता चला जाता है, ठीक है। इधर से इधर अगर आप बात करें इंटू टेन और इधर से इधर डिवाइड बाय टेन, ठीक है, हर स्टेप पे आपका ये रहेगा। जैसे आप किलो और मिली के बाद आते हैं तो अब टेन की पावर थ्री के ऑर्डर में चलता है। माइक्रो होता है ten raise to power minus six, nano होता है ten raise to power minus nine, pico होता है ten raise to power minus twelve, femto होता है ten raise to power minus fifteen. जब मैं फर्मी की बात करूंगा, फर्मी हमारे पास लेंथ की यूनिट होती है, याद रखना, ठीक है। This is equal to ten raise to power minus fifteen metre. ये फेमटो से ही डिराइव्ड है, फर्मी बोलते हैं। जब आप इसके ऊपर जाते हैं मेगा तो ten raise to power six, giga ten raise to power nine, tera ten raise to power twelve. Exa और वो भी होते हैं, वो छोड़ दो, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोगों ने कुछ टर्म्स बात करे थे जो जनरली में देखने में कंफ्यूजिंग होते हैं। One is called light year. ये देखने में लगता है कि ये तो समय की यूनिट है, लेकिन this is a distance, this is distance travelled by light in one year. Distance travelled by light by light in one year. एक साल में लाइट कितना डिस्टेंस चलती है उसको आप कहते हैं लाइट ईयर। क्लियर? हमें लाइट की स्पीड पता है three into ten raise to power eight metre per second. एक सेकंड में लाइट चलती है three into ten raise to power eight metres. तो एक साल में कितना चलेगी, that is called light year. Astronomical unit कैसे बताया था कि जो हमारे पास सन है और जो हमारे पास अर्थ है, ठीक है, जो हमारे पास सन है और जो हमारे पास अर्थ है, सन के अराउंड अर्थ घूम रही है। अब कईयों को यह बात पता है कि सर सर्कुलर ऑर्बिट नहीं है, इलिप्टिकल ऑर्बिट, कोई दिक्कत नहीं। This is the average distance, इन दोनों के बीच का जो एवरेज डिस्टेंस है, एवरेज डिस्टेंस वेरी कर रहा है, कोई दिक्कत नहीं। Average distance between sun and earth, between sun and earth इसको हम कहते हैं वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, ठीक है। ये वाले units हमारे पास बड़े हैं, लेंथ के बड़े units हैं जिसमें हम लोग एस्ट्रोफिजिक्स में जनरली यूज करते हैं। पार्सेक, ये देख के कईयों को लगता है sir second that means unit of time, ये टाइम की यूनिट होगी, लेकिन गलत है, ठीक है। पार्सेक क्या है कि अगर आपका यहां पर सन है और यहां पर है आपका अर्थ, आपको ये बात पता है कि इन दोनों के बीच में कितना डिस्टेंस है, वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का, ठीक है। आप इन दोनों से इतना दूर चले जाइए, इतना दूर चले जाइए कि अगर ये आपके आंखों पर वन सेकंड एंगल बना रहा है, समझना, ठीक है, कि एक ऑब्जर्वर, एक ऑब्जर्वर इतना दूर चला जाए कि वन एस्ट्रोनॉमिकल, ये आर्क लेंथ, ध्यान सुनना, आपका जो आर्क लेंथ है वो वन एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट का हो, जो आपका थीटा है वो वन सेकंड का हो, तो ये जो डिस्टेंस है radius of this arc is called parsec, this is called parsec, ठीक है। अब यहां पर मिनट्स और डिग्री की बात आई थी, तो वन डिग्री इज इक्वल टू, अगर आप यहां पर देखें तो सिक्सटी मिनट्स हमारे पास था और one minute is equal to sixty seconds भी हमारे पास था, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट था। क्लियर? अगला, अब Dimensions पर हम लोगों ने बात की थी, तो हमारे पास बहुत सारी Dimensions थी, तो ये समरी थी, मैंने उस समय भी आपको दी थी क्लास में कि आप इसको इस तरीके से याद रखेंगे तो काफी मदद रहेगा। सारी लेंथ्स हो, ठीक है, all length will have a dimension of L. तो इसमें एक एक्स्ट्रा टर्म था रेडियस ऑफ गायरेशन, तो आपको इससे घबराना नहीं है सर, गायरेशन क्या है, रेडियस वर्ड से आप पकड़ सकते थे, तो has a dimension L. All velocities, जितनी भी आपकी वेलोसिटीज हैं, डायमेंशन होगा एल टी माइनस वन। लेकिन एंगुलर वेलोसिटी अगर आपको कहीं पर मिल जाए, ठीक है, एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला हमारे पास होता था कितना एंगल चला डिवाइडेड बाय टाइम, तो ये हमारे पास आता है टी की पावर माइनस वन, इसमें एल टी माइनस वन नहीं होता है, ठीक है। ऑल एक्सेलरेशन, सारी एक्सेलरेशंस हमारे पास एल टी माइनस टू होती हैं, बट अगर कहीं एंगुलर एक्सेलरेशन आपको मिल जाए तो ये हमारे पास टी की पावर माइनस टू, ये होता है angular velocity divided by time, तो ये आएगा टी की पावर माइनस टू डायमेंशन रहती है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ऑल फोर्सेस, जितने भी आपके फोर्स हैं, m इंटू ए हमारे पास रहता है, कुछ दो तीन वर्ड अलग अलग से थे, दैट इज थ्रस्ट, थ्रस्ट भी आपका फोर्स है, विस्कस ड्रैग वो भी आपका फोर्स है, normal reaction, weight, tension, tension होता था किसी भी धागे के अंदर का फोर्स, इनकी सभी की डायमेंशन होगी M L T minus two, ठीक है, याद रखने ये टर्म्स क्योंकि क्वेश्चन में थे। ऑल वर्क, जितने भी आपके वर्क हैं, जितने भी आपके वर्क हैं उसमें आपकी सारी एनर्जीज भी इंक्लूड आप कर सकते हैं। टॉर्क या फिर कपल ऑफ फोर्स या मोमेंट ऑफ फोर्स, अगर आपको ये वर्ड मिल जाए, टॉर्क, कपल या मोमेंट ऑफ फोर्स, इनका सभी का डायमेंशन एक होता है M L two T minus two, ठीक है। तो वर्क का निकाल लेंगे तो इन सबका आपको आ जाएगा। प्रेशर की बात करें तो फोर्स अपॉन एरिया से निकालेंगे तो M L minus one T minus two मिलेगा। एंड ऑल मॉडुलस वर्ड, ध्यान से सुनना, भले आपका अगर बात करें यंग मॉडुलस हो, बल्क मॉडुलस हो, शियर मॉडुलस, कहीं पर भी मॉडुलस वर्ड मिल जाए, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, ठीक है, हमारे पास has dimensions of pressure only, ठीक है। तो याद रखना प्रेशर का ही डायमेंशन रहेगा, और प्रेशर के साथ बोले तो स्ट्रेस का भी डायमेंशन हमारे पास वही होता है, स्ट्रेस एंड प्रेशर हमारे पास सेम रहेंगे। ऑल ग्रेडियंट टर्म्स, जहां पर भी ग्रेडियंट वर्ड आ जाए तो आपको डिवाइडेड बाय लेंथ, लेंथ से डिवाइड करना है। जैसे फोर्स ग्रेडियंट आ जाए, वेलोसिटी ग्रेडियंट आ जाए, प्रेशर ग्रेडियंट आ जाए, तो pressure divided by length, force gradient force divided by length, सभी को लेंथ से हम लोग डिवाइड करते थे। Momentum and dash has the same dimensions. अब मोमेंटम के साथ किस किस का डायमेंशन सेम है, ठीक है, तो मोमेंटम का डायमेंशन हमारे पास रहेगा M L T minus one, ठीक है, और देख लेना कौन सा कॉपी में कराया था, उसका डायमेंशन हमारे पास सेम रहेगा, ठीक है। एंगुलर मोमेंटम भाई हमारे पास होता था momentum into distance, momentum into distance. Angular momentum और मोमेंटम दोनों अलग अलग चीजें हैं, ठीक है। हमारे पास has a dimension of m, momentum हो जाएगा M L T minus one, तो L two T minus one, ये आपका एंगुलर मोमेंटम का डायमेंशन है, ठीक है। All densities are derived by uh, dividing the quantity with volume, ठीक है। जैसे हमारे पास डेंसिटीज क्या क्या आ रही थी, एनर्जी डेंसिटी, ठीक है, मास डेंसिटी, चार्ज डेंसिटी, याद करना ये, ठीक है। कहीं पर भी अगर आपको ऐसे वर्ड मिल रहे थे तो charge divided by volume, mass divided by volume, energy divided by volume, हमारे पास इस प्रकार से एनर्जी डेंसिटी, <clears throat> ठीक है, तो वॉल्यूम से डिवाइड करना था। सिर्फ करंट के लिए करंट इज डिवाइडेड बाय, जिसको हम कहेंगे डिवाइडेड बाय एरिया, करंट के लिए आप एरिया से डिवाइड करेंगे। हम लोगों ने क्वेश्चन भी किया था जहां पर वर्ड आता है लीनियर मास डेंसिटी, याद करें लीनियर मास डेंसिटी, अगर आपको कहीं वर्ड मिल जाए लीनियर मास डेंसिटी, ठीक है, या लीनियर चार्ज डेंसिटी, कहीं पर यह वर्ड आपको लीनियर वाला मिल जाए तो this is mass upon L. अगर आपको कहीं एरियल मास डेंसिटी आपको कहीं मिल जाए तो समझ जाना this is mass upon area, ये होता है, ठीक है। ऐसी लीनियर चार्ज डेंसिटी लेंथ से डिवाइड करेंगे, एरियल चार्ज डेंसिटी एरिया से डिवाइड करेंगे। सर अगर हमें लीनियर और एरियल कहीं दे नहीं रखा है तो आप हमेशा वॉल्यूम से ही डिवाइड करते हैं, सिर्फ करंट डेंसिटी में आप एरिया से डिवाइड करते हैं, ठीक है। ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का फॉर्मूला मैं अब डायमेंशन आप यहां पे लिखेंगे कैसे निकालते थे, F is equal to G M one M two divided by R square, याद करिए इस वाले फॉर्मूले से निकालते हैं, ये आता है M minus one L three T minus two, ठीक है।
Planck's constant is derived from the formula energy is equal to H into nu. Chemistry में भी अब आपने पढ़ लिया होगा, ये हमारे पास होती है फ्रीक्वेंसी। आपको फॉर्मूला याद होगा तो आप डेफिनेटली डिराइव कर लेंगे। प्लैंक्स कांस्टेंट H था। Resistance is derived from the formula power is equal to I square R. ये आ जाएगा हमारे पास। पावर मैं पूरा लिख देता हूं, ठीक है, पावर वर्क अपॉन टाइम था, ठीक है, तो आई स्क्वायर इंटू आर से आप निकाल लीजिएगा, ठीक है। Capacitance is related to resistance by relation, याद करिए time equal to R into C, resistance into capacitance, ठीक है, तो रेजिस्टेंस मैं यहां से निकाल लूंगा तो कैपेसिटेंस मैं T equal to R C से निकाल लूंगा। इंडक्टेंस कैसे निकालेंगे, तो यहां पर भी हमारे पास रिलेशन था, ठीक है, time is equal to L by R, resistance आपको पता है, टाइम आपको पता है, इंडक्टेंस आप निकाल सकते हैं। पोटेंशियल हो, electromotive force, electromotive force means potential ही है, is derived from the formula V is equal to I R. Current आपको पता है, रेजिस्टेंस आपको पता है, इससे निकाल लीजिए, या फिर work done divided by charge से निकाल लीजिए, ठीक है, ये आ जाएगा। सरफेस टेंशन इज नॉट, देखो यहां पर टेंशन वर्ड आता था, मैंने कहा था कि टेंशन और सरफेस टेंशन सेम नहीं होते, is not tension with a dimension, ये आप निकालते थे force upon length. Surface tension की अगर आप बात करें तो फोर्स ग्रेडियंट के जैसे डायमेंशन है, तो एम टी माइनस टू आपकी डायमेंशन रहती है। ये छोटे छोटे पॉइंट्स याद रखने हैं। परमिटिविटी आपका फॉर्मूला कहां से निकालते थे, मैंने कहा था कि जैसे ग्रेविटेशन फॉर्मूला है, चार्जेस के लिए हमारे पास फॉर्मूला रहता है, मैं यहां लिख देता हूं, हमारे पास one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R का स्क्वायर। चार्ज का डायमेंशन आप निकाल सकते हैं ए इंटू टी। चार्ज का कैसे निकालेंगे सर, चार्ज का अगर आपको डायमेंशन चाहिए तो current is equal to charge upon time, ठीक है, हमारे पास टाइम फंडामेंटल है, ये फंडामेंटल है, तो चार्ज की अगर आपको डायमेंशन चाहिए तो ये आ जाएगा आपका ए इंटू टी, राइट। उठा करके चार्ज आ गया, डिस्टेंस आ गया, यही परमिटिविटी होती थी और ये रहा हमारा फोर्स, तो आप निकाल सकते थे, ठीक है। परमिएबिलिटी आप कैसे निकालते हैं, तो मैंने आपको बताया था सी इज इक्वल टू हमारे पास, ठीक है, इसी वाले से फॉर्मूले से बताया ना, वन अपॉन अंडर रूट में म्यू नॉट एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। तो ये जो म्यू नॉट है, ये जो म्यू नॉट है, this is your permeability. Sir C क्या होता था, ये आपकी स्पीड होती थी, लाइट की होती है लेकिन ठीक है, हमारे पास लाइट की होती है लेकिन ठीक है, तुम्हें तो एल टी माइनस वन चाहिए। सर एप्सिलॉन नॉट कहां से निकालेंगे, वो पीछे वाले फॉर्मूले F equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square से। Angle and solid angle has the dimension M zero L zero T zero, ये डायमेंशन लेस होती हैं, लेकिन इन दोनों की यूनिट रहती है रेडियंस एंड स्टीरेडियंस। ये कई बार आपका सवाल भी आया हुआ है, ठीक है, रेडियंस एंड स्टीरेडियंस होती है।
बोल्ट्जमैन कांस्टेंट कैसे निकालते थे याद करिए, मैंने कहा था एनर्जी इज इक्वल टू, ये आपको कई बार क्वेश्चन में भी दिखा था, ठीक है, केबीटी लिखा हुआ है, तो एनर्जी की dimension M L two T minus two K B into T, T क्या है, टाइम नहीं है, टी है हमारे पास टेम्परेचर, इसकी गलती मत कर देना, ठीक है। इलेक्ट्रिक फील्ड है द डायमेंशन, याद करो इलेक्ट्रिक फील्ड तो बारहवीं क्लास में आएगा, तो बारहवीं क्लास में हम क्यू ही पढ़े, तो F is equal to Q into E, तो आपको चार्ज पता है, फोर्स पता है, इलेक्ट्रिक फील्ड आप निकाल सकते हैं। मैग्नेटिक फील्ड आप यहां से याद करें, E is equal to B into C, अब तो आपका हो ही गया होगा। ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो साइड के हमारे पास ट्रायंगल के साइड्स के रेशियो है, तो ये डायमेंशन लेस होते हैं। लॉग एंड एक्सपोनेंट, किसी की भी पावर अगर आप बात करें या लॉग के अंदर हमेशा ही डायमेंशन लेस हमारे पास होती है, ठीक है। तो ड्रॉबैक ऑफ डायमेंशंस क्या थे? अच्छा, अभी तो हम लोगों ने डिराइव एप्लीकेशंस की बात नहीं करी, एप्लीकेशंस बात करते हैं फिर ड्रॉबैक की बात करेंगे, ठीक है। चलिए भाई, तो पहली एप्लीकेशन हमारे पास क्या थी, प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी। सबसे ज्यादा सवाल यही थे भाई, हमारे पास लेंथ में लेंथ को जोड़ सकते हो, लेंथ में से लेंथ को घटा सकते हो, लेंथ को ही इक्वेट कर सकते हो। तो याद करो सेम Physical Quantity, चमक रहा है ना, ये दिखाई दे रहा है, हाँ, same physical quantities can be related, ठीक है, कैन बी रिलेटेड विद हमारे पास plus minus equal to greater than less than greater than equal to less than equal to, यही कहता था। जब आप दो Physical Quantities को जोड़ रहे हैं, घटा रहे हैं, ऐड कर रहे हैं या इक्वेट कर रहे हैं या इनइक्वालिटीज लगा रहे हैं, वो सेम Physical Quantities होनी चाहिए। तो ये प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी के कंसेप्ट तो कई सारे क्वेश्चन किए थे। डिराइविंग फॉर्मूला हमारे को डिराइव करने के लिए भी सवाल आए हुए थे। एग्जाम्पल, एक बेसिक सा एग्जाम्पल, ये ब्लैक आपको दिखाई दे रहा होगा, हाँ ठीक है। तो बेसिक एग्जाम्पल में बात करें तो जैसे मान लो उन्होंने कहा कि टाइम पीरियड हमारे पास रेडियस पर डिपेंड करता है या लेंथ पर डिपेंड करता है, ठीक है, और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी पर डिपेंड करता है। बिल्कुल बेसिक सवाल जो पहला करा था। तो इसका फॉर्मूला बताइए। तो भाई मैंने क्या कहा था कि इन टाइप के क्वेश्चंस में प्रॉब्लम यह है कि ये लेंथ की पावर अगर आपको पता लग गई तो आपका सारा काम हो गया, है ना। तो हमें ये नहीं पता होता इसकी पावर क्या है, तो हम लोगों ने पावर ए और बी ले लिया, यही करते थे। कुछ बच्चे कहते सर वन अपॉन लेंथ की पावर क्यों नहीं ले रहे? अरे भाई नेगेटिव हो जाएगा अपने आप, बताया था क्लास में, ठीक है। तो ए और बी मिल गया तो सारा चीज हो जाएगा। प्रोपोर्शनैलिटी हटाने के लिए आप एक कांस्टेंट लगाते थे, तो लेंथ की पावर ए और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की पावर बी। देखो जब आपने इक्वल टू लगा दिया तो प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी मैं यहां लगा सकता हूं। इधर की डायमेंशन आपकी M zero L zero T आती थी, तो ये हमारे पास एक प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट है, तो एल की power A, acceleration due to gravity L T minus two, ठीक है, एल टी माइनस टू की पावर बी।
तो जैसे आप इसको सॉल्व करते थे, m की पावर जीरो, l की पावर जीरो, t की power one is equal to k। यहां पर m की पावर तो जीरो ही है, l की पावर अगर आप देखें तो a प्लस बी आ रही है और t की पावर माइनस टू बी। जब मैंने इक्वल टू लगा रखा है तो दोनों साइड की Dimensions हमारे पास सेम होनी चाहिए। तो अगर ये हमारे पास सेम है तो आप यहाँ पे कह सकते थे बेटा माइनस टू बी की वैल्यू वन है और a प्लस बी की वैल्यू जीरो है। जैसे ही आपको a और b मिलते थे तो आप अपना फॉर्मूला डिराइव कर लेते थे। JEE मेंस और एडवांस के भी हम लोगों ने यहाँ पर क्वेश्चंस किए थे। फिर the correctness of the formula, obvious सी बात है, अगर एक फॉर्मूले में dimension of left hand side और dimension of right hand side अगर मैच कर गया तो आप क्या बोलेंगे, सिर्फ डायमेंशनली करेक्ट बोलेंगे, सिर्फ डायमेंशनली करेक्ट वर्ड ही यूज कर सकते हैं, because we don't know कि वो फॉर्मूला एक्सपेरिमेंट करने के बाद भी वैलिड रहेगा या नहीं रहेगा, ठीक है। और अगर आपका dimension of left hand side is not equal to dimension of right hand side, तो ऑब्वियस ही बात है आप लेंथ को एरिया से इक्वेट कर रहे हो तो गलत ही है। तो इसमें आप क्या करते हैं, इनकरेक्ट वर्ड यूज करते हैं। इसमें कोई डायमेंशनली इनकरेक्ट की बात नहीं है, वो तो गलत ही है। फिर उसके बाद कन्वर्जन्स की बात आई थी, तो याद करिए हम लोगों ने, ठीक है, एग्जाम्पल ले लेते हैं, one newton is equal to how many N two dynes. आपको याद आ रहा होगा, वैसे तो मैं लिख देता हूं जनरलाइज रिजल्ट जो हमारे पास थे, one newton is equal to ten की पावर फाइव डाइन्स डायरेक्टली आपको याद होना चाहिए, और one joules is equal to ten की पावर सेवन अर्ग हमारे पास होता है। तो कन्वर्जन हम लोग कैसे कहते थे कि एक न्यूटन को एक सिस्टम से दूसरे सिस्टम में अगर आप जा रहे हो तो Physical Quantity की वैल्यू चेंज नहीं करेगी, है ना। तो देखा जाए तो this is N one U one is equal to N two U two, right. तो मैं इसको हम लोग कैसे करते थे, वन इंटू यहां पर एम वन एल वन टी की power minus two is equal to N two M two L two T two की पावर माइनस टू। यहां पर M one L one T one क्या थे, unit of mass length and time in SI. ये कौन से सिस्टम का है बेटा, this is your M K S बोलिए या एस आई बोलिए, और ये आपका किसका था, सी जी एस में, ठीक है। और M two L two T two क्या है sir, this is, these are the unit of mass length time in second system. तो अगर आप यहां से N2 की बात करते थे तो याद करिए N2 आपका यहां से आएगा M one by M two into L one by L two into T one by T two की पावर माइनस टू। और यहीं पर हम लोगों ने वैल्यूज रखी थी बेटा। N2 की बात करें तो M1 है हमारे पास केजी बटे ग्राम, ठीक है, इनटू मीटर बाय सेंटीमीटर, और वो तो हमारे पास हट गया, तो यहां पर आ जाएगा ten raise to power three gram by gram. Next next line में लिख लेते हैं, ten raise to power three gram by gram plus ten raise to power two centimetre by centimetre. तो जब आप इसको कट करते थे बेटा तो हमारे पास इनटू है, ये प्लस नहीं है, ठीक है, ये हमारे पास इंटू है, ठीक है। तो ये हमारे पास ten raise to power five आ गया। तो यही रिलेशन मैंने यहाँ लिखा है। तो कन्वर्जन्स हम लोग ऐसे करते थे। अब ड्रॉबैक्स की बात क्या थी, ड्रॉबैक्स में आप ये कह सकते हैं कि हमारे पास जो प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट के है, प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट हमारे पास जो के है, इसके बारे में हम लोग नहीं बता सकते, इसकी वैल्यू हम लोग नहीं बता सकते, ठीक है। फिर उसके बाद हमारे पास we cannot derive formula, we cannot derive formula containing cos theta log and expressions containing tan, या आप कह सकते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक बोलिए या एक्सपोनेंट्स बोलिए या लॉग। हम लोग ऐसे फॉर्मूले को यहां पर डिराइव नहीं कर सकते जिसके अंदर ये सारे टर्म्स हो। हम लोग ये नहीं कह सकते कि dimensionally correct formula, direct dimensionally correct formula हमारे पास एक्सपेरिमेंटली भी वैलिड हो, ठीक है। हम लोग ये भी नहीं कह सकते एक्सपेरिमेंटली हमारे पास वैलिड हो, ठीक है, एंड सो ऑन। कुछ छोटी मोटी और हम लोगों ने ड्रॉबैक्स की बात करी थी, ठीक है। तो ये हो गया। फिर आए थे हम लोग Errors की। भाई देखो, कभी भी आप इंस्ट्रूमेंट यूज करोगे तो गलती तो करोगे ही। तो हमारे पास एरर बेसिकली क्या है, किसी भी रीडिंग को लेने में जो हमसे गलती हुई, that is called our error. तो हम लोगों ने सबसे पहले बात करी कि एरर हमारे पास तीन Classifications होती हैं। One is called systematic error हमारे पास, या कंट्रोलेबल Errors, जिनको we know the source, we know the source, जिसका सोर्स हमें पता है कि भाई ये आ कहां से रहा है। अगर मान लो आप बाइक चला रहे हो, बाइक अगर आपकी खड़ी है तो जीरो पर सुई होनी चाहिए, लेकिन वो पहले से ही टेन पर दिखा रही है, मतलब पहले से ही ज्यादा रीडिंग दिखा रही है। तो मुझे पता है कि अगर मैं बाइक चला रहा हूंगा, पचास की स्पीड पे चला रहा हूं, तो ये ज्यादा दिखा रहा है, क्योंकि स्टार्टिंग में ही दस था ना, जब मैं रुका हुआ था तब दस दिखा रहा है और अभी चलाते समय पचास दिखा रहा है, तो मेरी एक्चुअल स्पीड क्या हुई, चालीस हुई। तो ऐसे Errors जो आपको पता है सिस्टमेटिक है कि भाई पॉजिटिव एरर है या नेगेटिव एरर है, हमें पता है और इनको मैं कंट्रोल कर सकता हूं, these are called systematic errors. इसमें दो प्रकार के हमारे पास Errors होते हैं। एक तो होता है इंस्ट्रूमेंटल एरर, जिसमें आपका पॉजिटिव एंड नेगेटिव एरर आ सकता है कि भाई पहले से इंस्ट्रूमेंट आपको ज्यादा दिखा रहा हो या कम दिखा रहा हो, हमें पता है, हम लोग बाद में उसको करेक्ट कर लेंगे। या फिर एनवायरमेंटल Errors, जो हमारे पास इश्यूज हमें पता है कि भाई इधर से हवा चली रही है, आप एक पेंडुलम को ऑसिलेट करा रहे थे, आपको पता है इधर से हवा हमारे पास चली रही है, तो इसकी वजह से एक कांस्टेंट डिफ्लेक्शन होगा, तो मैं उसको हटाऊंगा तो मैं उसको कंट्रोल कर सकता हूं। आप एक एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, आप देख रहे हैं रूम टेम्परेचर हमारे पास पच्चीस पर करना चाहिए था, लेकिन आज हमारे पास गर्मी हो गई है, बयालीस डिग्री टेम्परेचर है, तो उसका इंपैक्ट आप अपने इंस्ट्रूमेंट पर हटा सकते हैं कि भाई देखो हीटिंग होने की वजह से ये चीजें हो सकती थी, तो इसको हम लोग कंसीडर नहीं करेंगे। तो these are called controllable errors. फिर आता है हमारे पास ग्रॉस Errors, ठीक है। अगर आप देखें ग्रॉस Errors हमारी केयरलेसनेस की वजह से होती है, आपने रीडिंग गलत ले ली, आपने इंस्ट्रूमेंट को गलत सेटअप किया, आपने प्रिकॉशंस नहीं लिए, आपने रीडिंग गलत ले ली, आपने कैलकुलेशन गलत कर दिया, ये सारी चीजें जो बेसिक इंसान से गलतियां हो सकती हैं, these are called gross errors. और रैंडम एरर जिनका no source, we don't know source, we don't know भाई क्या गलती हुई होगी, हमें जब सोर्स नहीं पता उनको हम कहते हैं रैंडम एरर। इसके लिए हमारे पास एक ही जुगाड़ है, नंबर ऑफ रीडिंग्स जितनी ज्यादा होंगी, ठीक है, नंबर ऑफ रीडिंग्स जितनी ज्यादा होंगी उतना ही कम हमारे पास रैंडम एरर हो जाएगा, ठीक है। तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल है हमारे पास, ठीक है, रैंडम एरर उतना ही हमारे पास कम हो जाएगा, ठीक है। अब याद करिए कि किसी भी एक्सपेरिमेंट में हम लोग रीडिंग से गलतियां निकालते कैसे थे, तो हम लोगों ने एक सिंपल सा एग्जांपल लिया था कि भाई मैं एक पेंडुलम कर रहा हूं, पेंडुलम को ऑसिलेट करा रहा हूं, तो पहली रीडिंग 1.8 सेकेंड, दूसरी रीडिंग 1.9, फिर 2, 2, 2.1 एंड 2.2, ये आपके टाइम की रीडिंग आ गई। अब जब आपके आपने अपने टीचर को दिखाया कि सर ये मेरा एक्सपेरिमेंट कर ले, तो टीचर ये तो बोलेगा कि भाई मैंने तो देखो टाइम पीरियड निकालने के लिए बोला था, क्या आया टाइम पीरियड? तो जब टाइम पीरियड निकालने की बात आएगी तो आप देखोगे यार सब में सारी वैल्यूज अलग अलग है। तो हम लोग एवरेज वैल्यू को ही रिपोर्ट करते हैं, जिसको हम लोग टी बार से डिनोट करते हैं। तो एवरेज वैल्यू क्या होगी आपकी, 1.8 प्लस 1.9 प्लस 2.0 प्लस 2.1 प्लस 2.2, सारी रीडिंग्स को जोड़कर डिवाइडेड बाय 5 करोगे तो ये आपकी एवरेज वैल्यू आई थी, ठीक है। तो आप टीचर को यही रिपोर्ट कर सकते हो, सर ओवरऑल एक्सपेरिमेंट मैंने किया, कुछ कुछ गलतियां थी, लेकिन ओवरऑल एवरेज टाइम या mean value of the time is 2 second. अब टीचर बोलेगा कि भाई तूने एक्सपेरिमेंट किया तो कुछ ना कुछ तो गलतियां की होंगी, तुम कहोगे यस, ठीक है। तो वो कहेगा भैया आप बताओ कि आपकी गलतियां कितनी है। अब आप देखोगे यार मेरी एवरेज वैल्यू 2 है, हर रीडिंग में अलग अलग, हर रीडिंग अलग अलग थी। तो हम सबसे पहले निकालते हैं हर इंडिविजुअल रीडिंग में एरर, इंडिविजुअल रीडिंग एरर, इसको हम कहते हैं बेटा एब्सोल्यूट एरर। तो इसको हम लोग डिनोट कैसे करते थे, डेल्टा टी वन से। This is error in reading 1। तो हम लोगों को बाद में प्लस माइनस का लोड नहीं था, तो आप यहां पे कहेंगे 1.8 माइनस 2, तो ये आएगा माइनस 0.2। मतलब ये माइनस क्या बता रहा है कि ये वाली रीडिंग एवरेज से 0.2 सेकंड्स कम थी। फिर आप सेकंड रीडिंग में गलती निकालोगे तो 1.9 माइनस 2, अगर आप देखें माइनस 0.1। रीडिंग थर्ड में अगर आप निकालोगे बेटा तो 0 मिलेगा। रीडिंग 4 में अगर आप गलती निकालोगे प्लस 0.1 मिलेगा। रीडिंग आ, हमारे पास 5 में निकालोगे तो प्लस 0.2 मिलेगा।
अब बात आई कि गलतियां भी बहुत सारी हैं, हर में छोटी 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 अलग अलग गलतियां हैं। तो अब टीचर पूछे भाई तूने ओवरऑल गलती कितनी करी, तो ओवरऑल गलती हमारे पास इन सबका एवरेज लेना पड़ेगा। तो याद करिए हमारे पास मैग्नीट्यूड, इसको हम लोग कैसे डिनोट करते हैं बेटा, डेल्टा टी बार से। डेल्टा मींस एरर या डिफरेंस टी में, और एवरेज हम लोगों ने लिया है। तो याद करिए मैग्नीट्यूड की बात करी थी, मॉड की बात करी थी, कई बच्चों ने जीरो आंसर निकाल दिया था, ठीक है भाई। माइनस और प्लस जोड़ोगे तो जीरो ही आ जाएगा। ये एवरेज वैल्यू है, इससे ये ऊपर है ये नीचे है, जब आप जोड़ोगे तो ऑब्वियस सी बात है जीरो आ जाएगा। लेकिन हमें तो गलतियां चाहिए ना, तो अगर आप गलतियां देखोगे तो आपका आएगा point two plus point one plus zero plus point one plus point two divided by five, ये आ गया था। और आई थिंक ये पॉइंट वन टू आया था। अब टीचर कहेगा भाई इसको रिपोर्ट करो, तो तुम कहोगे कभी भी आप रीडिंग को रिपोर्ट करते हैं तो एवरेज वैल्यू प्लस माइनस उसमें क्या गलती है ऐसे रिपोर्ट किया जाता है। This is the mean value, तो आप कहेंगे two plus minus point one two, ये हमारे पास, this is the method of reporting our answer. Fractional error क्या होता है, कितनी गलती करी पर मीन वैल्यू, ठीक है। तो फ्रैक्शनल एरर है delta T bar divided by T, T bar, ठीक है। तो अगर आप देखें तो point one two divided by two ये आपका फ्रैक्शनल एरर आया। जैसे आप मार्क्स लेके आते हैं, आपने आठ मार्क लिए बीस मार्क में से, बीस मार्क का टेस्ट आठ मार्क आए, तो टीचर क्या लिखता है एट बाय ट्वेंटी, फ्रैक्शन में निकाल दिया उसने, ठीक है। तो वैसे ही आपका कितनी गलती हुई पर mean value, that is called fractional error. तो point one two divide by two आया था, तो ये आएगा बेटा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स। और अगर आप परसेंटेज एरर की बात करें तो हमारे पास fractional error divide by T bar into hundred, तो छह परसेंट की हमारे पास गलती है। याद करिए, ठीक है, यहां पर हमारे पास स्पेस हो तो मैं यहां पे लिख दूंगा, ठीक है। याद करिए कि हमारे लिए फिर हम लोगों ने बात करा था कि ये भाई देखो, जब आप गलती कर रहे हो तो दो गलत चीजों को जोड़ोगे, घटाओगे, मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड करोगे, तो गलती तो आगे जाएगी। तो एडिशन के केस में if two physical quantities are measured, मान लो पहली क्वांटिटी है जिसको हम लोगों ने A plus minus delta A के फॉर्म में लिखा है, this is the mean value, this is the mean absolute error, और बी है B plus minus delta B लिखा है। इन दो क्वांटिटीज को, अच्छा यहां पर ए बार और बी बार नहीं, ये दोनों हमारे पास क्वांटिटीज हैं, ठीक है, ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास बी है। अगर मेरे को इन दोनों क्वांटिटीज को जोड़ना होगा तो याद करिए हमने कहा था कि आप इनकी मीन वैल्यूज को ऐड कर देंगे और इनके Errors को भी ऐड कर देंगे, ठीक है। अगर मेरे को इनको सब्ट्रैक्ट करना होगा तो मैं इनकी मीन वैल्यूज को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा और Errors को हमेशा ऐड रखूंगा। मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन के केस में याद करिए हमने कहा था कि फ्रैक्शनल Errors, यहां पर हमारे पास errors are added, errors are added ये बोला जाता था। और मल्टीप्लिकेशन डिवीजन में आप क्या करते हैं बेटा, हमारे पास फ्रैक्शनल Errors आर एडेड है ना। तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो ये बनेगा delta A by A is equal to हमारे पास जब आप मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, मैं ऐसे लिख देता हूं, मान लीजिए मेरे को इन दोनों को मल्टीप्लाई करना था, y is equal to A into B, तो इनका फ्रैक्शनल एरर का रिलेशन क्या रहेगा, delta y by y is equal to delta A by A plus delta B by B, ये रहेगा। अगर मान लीजिए मेरे को इन दोनों क्वांटिटीज को डिवाइड करना था, ए बाई बी करना था, तो आप फ्रैक्शनल एरर का रिलेशन लिखते हैं मल्टीप्लिकेशन एंड डिवीजन में, delta y by y is equal to delta A by A plus delta B by B, ये बोलते हैं। कईयों को लगता है सर मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन में हमारे पास क्या रहेगा, एरर तो सेम ही रहा। नहीं भैया, फ्रैक्शनल एरर सेम रहेगा। ये है आपका एरर। देखना अगर मैं यहां पे बात करूं, डेल्टा वाई इस बार आएगा y into delta A by A plus delta B by B. ये y की वैल्यू आपकी प्रोडक्ट से निकाली जाएगी, यहां पर y की वैल्यू डिवीजन से निकाली जाएगी। एरर आपका सेम नहीं है भाई। यहां पर डेल्टा y की बात करोगे तो y into delta A by A plus delta B by B आएगा, और ये y आपका डिवीजन से निकाला जाएगा, तो दोनों में हमारे पास अलग अलग रिजल्ट आएगा, ठीक है। फिर हम लोगों ने कहा था कि यार ये तो सिंपल, अगर पावर our आ जाए तो पावर को आप अगर इसका फ्रैक्शनल एरर लिखना है तो delta x by x power आगे आ जाती है, डेल्टा ए बाई ए होगा। अगर आपका कोई गंदा सा रिलेशन है तो आप fractional error delta x by x is equal to इसकी पावर आगे आएगी p into delta A by A plus q into delta B by B plus C R into delta C by C, ये रहेगा। अगर आप इसका रिलेशन लिखेंगे तो delta x by x is equal to P into delta A by A plus Q into delta B by B, power आगे आ जाएगी, फिर आप फ्रैक्शनल एरर लिखेंगे plus R into delta C by C. Percentage error निकालना होता था हंड्रेड से हम लोग मल्टीप्लाई कर देते थे। और याद करें कि हमारे पास, ठीक है, हमारे पास एक काइनेटिक एनर्जी का सवाल हम लोगों ने करा था। चलो पहले इनको बात कर लेते हैं, ठीक है। तीन अच्छे अच्छे जो चीजें हम लोगों ने यहाँ पर सीखी थी। Time period of the pendulum के अगर हम लोग बात करें तो time period is equal to two pi under root में एल बाई जी था। अगर मेरे को परसेंटेज चेंज इन ग्रेविटी के जो सवाल है तो बच्चे क्या करते हैं, गलती कर देते हैं, तो T square is equal to four pi square L by G आप रखेंगे, जी को सेपरेट आउट कर लीजिएगा, अदरवाइज गलती आ जाती है। आपने एक जेई एडवांस के सवाल में गलतियां भी करी थी, तो delta G by G is equal to constant कभी भी गलती में नहीं जाएगा, delta L by L plus twice of delta T by T हमारे पास आया था, है ना। तो ये वाली गलती आपकी कंटिन्यू ना हो, इस चीज का ध्यान रखना। अब याद करिए हम लोगों ने कुछ एडवांस के सवाल करे थे। डेल्टा टी अगर आप देखें, number of readings हमारे पास नंबर ऑफ रीडिंग्स मान लो अगर आपकी n है, ठीक है, और हमारे पास लीस्ट काउंट मान लेते हैं हमारे पास x है, तो डेल्टा टी आपका पता क्या आएगा, error in each reading that will be x by n, ठीक है। ये हमारे पास होगा, हमारे पास time period, time of one oscillation आप कैसे निकालेंगे, टाइम ऑफ वन ऑसिलेशन, एक ऑसिलेशन का अगर आपको टाइम निकालना है तो आप क्या कहेंगे, टोटल टाइम, ठीक है, total time divided by N आप कर देंगे। फिर आपने अपने सवाल को यहां पर करा होगा, भले ही मेंस का हो भले ही आपका एडवांस का हो। रेजिस्टेंस का पैरेलल का अगर आपको याद हो तो एक रिलेशन हम लोगों ने बात कही थी, हमारे पास parallel resistance one upon RP is equal to one upon R one plus one upon R two से हम लोग निकालते थे, ठीक है। तो इसका रिलेशन हमारे पास क्या था, डेल्टा आरपी बाय आरपी का स्क्वायर, ये डिफरेंशिएशन से आता था। मैंने आपको बोला था कि ध्यान रखना, अभी बस याद कर लो, डिफरेंशिएशन जब कराऊंगा तो मैं इसको प्रूव करा दूंगा कि ये रिलेशन कैसे आया। तो ये हमारे पास पैरेलल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला हमें यूज करना होता था। RP this is the average value, two और फोर है, पैरेलल में करोगे तो two into four divide by two plus four ये आया। फिर सारी वैल्यूज थी, आप क्वेश्चन को जरूर एक बार देख लीजिएगा, आपको याद आ जाएगा। और हम लोगों ने एक एडवांस का सवाल भी यहां पर करा था लेंस वो मिरर फॉर्मूले को यूज करके। फिर उसके बाद याद रखना हमारे पास एक काइनेटिक एनर्जी का सवाल था, ठीक है, क्वेश्चन एक हमारे पास था जिसमें वेलोसिटी का 30%, वेलोसिटी 30% इंक्रीज हुई थी। तो इस केस में जब हमारे पास 6 या बोले 6 टू 7% से ज्यादा का अगर हमारे पास चेंज है तो नॉर्मल मेथोडोलॉजी से आप नहीं कर सकते, आपने बेसिक से करा होगा। इनिशियल काइनेटिक एनर्जी आपकी आई थी हाफ एम वी स्क्वायर, याद करें। फिर आपने निकाला फाइनल काइनेटिक एनर्जी, भाई 30% का इंक्रीज हुआ तो हाफ एम 1.3 का स्क्वायर आपने करा तो आया था 1.69 ऑफ इनिशियल काइनेटिक एनर्जी, तो 69% का चेंज आया था। ऐसी मैंने दो सवाल आपको और अच्छे कराए थे एडवांस लेवल के। फिर इसके बाद हमारे पास था Significant figures. जब तक आपको सवाल में बोला ना जाए कि भैया आप Significant figures को रूल्स लगाइए या फिर आपको ऑप्शन दिख रहा है कि राउंड ऑफ किया गया है, तब तक आप नहीं लगाएंगे, आप अपना नॉर्मल सवाल करेंगे। अब Significant figures में हमारे पास आपको मैंने ये बताया था कि भाई डेसिमल के बाद आप मन मर्जी जीरो नहीं लगा सकते, इसमें हमें ध्यान रखना होता है। तो सबसे पहली बात, लीडिंग जीरोस जो होते हैं जो पहले होते हैं, ट्रेलिंग जीरोस वो होते हैं जो बाद में होते हैं। तो लीडिंग जीरोस कभी भी आपके लिए सिग्निफिकेंट नहीं होते। फिर जो भी जीरो बीच में दब जाएगा किसी भी नंबर के, वो हमेशा सिग्निफिकेंट अकाउंट होगा। और ट्रेलिंग पीछे छूटने वाले जीरोस, जैसे किसी भी नंबर के eight two three zero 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 अगर ऐसे हैं तो दीज आर ट्रेलिंग जीरोस, तो ये तभी सिग्निफिकेंट होंगे जब डेसिमल लगेगा। अगर डेसिमल सर हमारे पास नहीं है तो आप इनको नहीं गिनेंगे। फिर हमारे पास किसी भी साइंटिफिक नोटेशन में अगर आप कर रहे हैं तो number of significant figures same होने चाहिए। जब भी आप units में कन्वर्जन्स कर रहे हैं तब भी आपके Significant figures सेम होने चाहिए, ठीक है।
अब बात है हमारे पास राउंड ऑफ के रूल्स। तो जब भी आप राउंड ऑफ करते हैं, जिस नंबर को आप ड्रॉप कर रहे हैं, ध्यान सुनिए, जिसको आप छोड़ रहे हैं, अगर वो फाइव से छोटा है तो उसको हटाइए, पीछे वालों को सबको जीरो कर दीजिए, मतलब पीछे वाला सब रिमूव हो गए, और इससे पिछला नंबर में कोई चेंज नहीं, कुछ नहीं करना, वैसे ही रहेगा। जिसको आप ड्रॉप कर रहे हैं वो ग्रेटर देन फाइव है तो पिछले नंबर में प्लस वन आप करेंगे। याद रखना यहां पर गलतियां क्या हो रही थी बच्चों से कि तीन हजार के आसपास का नंबर था, राउंड ऑफ करा, उसको तीस के आसपास ले गए, तीन सौ के आसपास ले गए। नंबर राउंड ऑफ करने के बाद आपका वही उसी के अराउंड ही होना चाहिए। फिर जिसको आप ड्रॉप कर रहे हो अगर वो फाइव के बराबर है तो आपको क्या देखना है, जैसे मान लो कि हमारे पास थ्री टू नाइन फाइव सिक्स, मुझे इस, इसको ड्रॉप करना था, तो मैं सबसे पहले जब फाइव हमारे पास है, जिसको ड्रॉप कर रहे हो अगर वो फाइव है, सबसे पहले इसके पीछे देखो, अगर कुछ पीछे वन से लेके नौ तक आपको कोई नंबर मिल गया तो आप इसको हटाइए, प्लस वन कर दीजिए और फिर यहां जीरो कर दीजिए, ठीक है, मतलब नंबर उसी के अराउंड ही रहना चाहिए। तो इसको आप हटा देंगे बेटा, तो यहां पे आप प्लस वन कर देंगे। अगर मान लो कि सर हमारे पास थ्री टू नाइन फाइव ऐसे ही था और मुझे इसको ड्रॉप करना है, तो जब आप ड्रॉप करेंगे तो आप इससे पिछले नंबर को देखिए, ऑड या इवन, अगर ये ऑड है तो प्लस वन कर देंगे, अगर ये इवन है तो सेम रहेंगे। जैसे इस केस में हो जाएगा थ्री थ्री जीरो जीरो हमारे पास। कोई बच्चे क्या कहेंगे थर्टी थ्री कर देंगे इसको, अरे भाई वो नंबर उसी के अराउंड भी तो रहना चाहिए। फिर जब आप एडिशन करें या सब्ट्रैक्शन करें, मैंने दो रूल बताए थे, एक सैड बताया था, अगर आप एम एस धोनी से नहीं मिलते हैं तो आप सैड हो जाएंगे। तो सैड में सब्ट्रैक्शन और एडिशन में आप सिर्फ डेसिमल देखेंगे, जिस भी नंबर में मान लो दो नंबर्स जोड़ने हैं, इसमें दो डेसिमल थे, इसमें पांच डेसिमल थे, तो आंसर में दो ही डेसिमल होने चाहिए, तो राउंड ऑफ करना पड़ेगा, ये रूल्स लगाने पड़ेंगे। एमएसडी हमारे पास क्या था, मल्टीप्लिकेशन हो या डिवीजन हो, हमें मिनिमम Significant figures देखने पड़ेंगे। ओवरऑल दो नंबर को आप मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इसमें Significant फिगर गिनिए, इसमें सिग्निफिकेंट नंबर गिनिए, मान लीजिए इसमें दो है, इसमें पांच है, तो फाइनल आंसर में आपके दो ही Significant फिगर होने चाहिए, उसके लिए आपको राउंड ऑफ करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये थी हमारी पूरी कहानी, ठीक है, ये थी हमारी पूरी कहानी, अप्रोक्सीमेटली पचास मिनट, और हम लोगों ने बारह तेरह लेक्चर लिए हैं और हर लेक्चर अप्रोक्सीमेटली one point four, one hour forty five minutes का था। कहानी यहीं पर आती है। अब आपको ये लॉजिक्स याद रहने चाहिए, सारे इंपॉर्टेंट लॉजिक्स आपको याद रहने चाहिए। अब प्रैक्टिस की बात है, जो बच्चे सोचे कि सर मैं इससे अपना बैकलॉग कवर कर लूंगा तो तू एक नंबर का गधा है, हम बेवकूफ थोड़ा ना थे कि भाई बारह तेरह लेक्चर लगाए हैं, अगर ऐसी कहानी चल सकती थी तो तू तो भाई ऐसी पूरा सिलेबस खत्म कर देंगे अभी दस बारह दिन में। ये उनके लिए है जिन्होंने चैप्टर को पढ़ा है और वो रिवाइज कर पाए। अगर आप इसमें ये सोच रहे हो कि मैं इससे बैकलॉग कवर कर लूंगा, आपसे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं होगा। आपको घिसना पड़ेगा। वो बारह तेरह लेक्चर जो हम लोगों ने करे हैं उसमें एडवांस के क्वेश्चन भी हैं, मेंस के क्वेश्चन भी हैं, स्कूल लेवल के क्वेश्चन भी हैं, थियोरेटिकल भी है बेटा, ठीक है। तो आप प्लीज इसको अच्छे से तैयार करिएगा और ऐसे ही हम लोग नेक्स्ट चैप्टर के लिए भी मिलेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में। Till then tata, bye bye, take care, पढ़ते रहिए, मचाते रहिए।